आज आपके लिए लेके आया हूं Oppo का कमाल का स्मार्टफोन A77। और भाई साहब इसकी डिजाइन देख सकते हो कितनी कमाल की है। यहाँ पर आपको बैक में फिंगरप्रिंट रेसिस्टेंट मिलेगा, यानी कि उंगलियों के निशान बिल्कुल भी नहीं छपेंगे और ना ही इसके ऊपर स्क्रैच होता है। और कमाल की बात गाइज, इस मोबाइल के मैं आपको हिडन फीचर्स बताने वाला हूं। अगर आप इस मोबाइल को खरीदने की सोच रहे हो या फिर खरीद चुके हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ध्यान से देखना, काफी यूजफुल हो सकती है। तो बिना किसी देरी के फटाफट से करते हैं स्टार्ट। दोस्तों मैं आपको जो फीचर बताने वाला हूं वो बहुत ही कमाल का है। इसके लिए आपको सिंपली सेटिंग में आना है और सेटिंग में आने के बाद में नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलता है स्पेशल फीचर, इसके ऊपर ऑन कर देना है, क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको गेस्चर एंड मोशन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके अंदर काफी ज्यादा सेटिंग्स मिलने वाली है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, राइज टू वेक, इसको ऑन कर देना है। Lift to air to answer call, इसको ऑन कर देना है। ऑटो स्विच रिसीवर, इसको और इसको नीचे वाले सभी को ऑन कर देना है। इनको ऑन करने के बाद में मैं बता देता हूँ, जैसे राइज टू बैक, आपका स्मार्टफोन इस तरीके से उल्टा रखा हुआ है लॉक स्क्रीन में, आप जैसे ही इसको इस तरीके से उठाते हो तो आपके स्मार्टफोन की लाइट अपने आप ऑन हो जाएगी बिना कोई बटन दबाए। तो ये था ये वाला राइज टू वेक। यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलता है flip to mute incoming call. जैसे आपका स्मार्टफोन इस तरीके से रखा हुआ है और गाइज या फिर आपका इस तरीके से रखा हुआ है, तो आपको किसी का भी कॉल आता है और आप इसको फ्लिप करके उल्टा रख देते हो तो बिना किसी बटन दबाए इसकी है जो आवाज वॉल्यूम कम हो जाएगी, म्यूट हो जाएगा जो भी कॉल आ रहा होगा। ये थे इसके कुछ कमाल के फीचर्स। लेकिन अब मैं आपको बताने वाला हूँ स्क्रीन ऑफ गेस्चर। इसके अंदर काफी तगड़े फीचर मिलने वाले हैं। सिंपली इसको ऑन करना है। ऑन करने के बाद में यहाँ पर देखने को मिलता है double tap to wake turn off screen, double, इसको सभी को ऑन कर देना है। यहाँ पर देखने को मिलता है draw और टू ओपन कैमरा, इन सभी को ऑन करने के बाद में अब मैं बता देता हूँ ये क्या काम आने वाले हैं। सिंपली जैसे हमारा स्मार्टफोन ऑफ है तो यहाँ पर डबल टैप करोगे तो स्क्रीन ऑन हो जाएगी, डबल टैप करोगे तो ऑफ हो जाएगी। ये तो थी उसके डबल टैप वाली सेटिंग। यहाँ पर आप अगर वीक टैप करते हो तो आपके स्मार्टफोन की कैमरा की जो फ्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगी बिना कोई बटन, बिना कोई इसके स्क्रीन लॉक को अनलॉक किए। और सिंपली आपको इमरजेंसी में कैमरा ओपन करना है तो इसके लिए जैसे मैं एक बार फ्लैश लाइट को ऑफ करके बता देता हूँ। आपको कैमरा ओपन करना तो यहाँ पर ड्रॉ ओक बनाना है और आपके स्मार्टफोन का कैमरा जल्दी से ओपन हो जाएगा। और अभी पिक्चर बाकी है दोस्त, एक बार आपको फिर से वहीं पर जाना है स्पेशल फीचर में और इसके अंदर आपको गेस्चर एंड मोशन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर देखने को मिलता है swipe down with 3 finger to take screenshot. इन दोनों को आपको ऑलरेडी ऑन रखना है, अगर पहले से ऑन नहीं तो इनको ऑन कर देना है। अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि यहाँ पर आप सेटिंग में और इस तरीके से नीचे स्लाइड करते हो तो आपके स्मार्टफोन में स्क्रीनशॉट आ जाएगा। और इसके अलावा अगर आप 3 पर यहाँ पर टैप करके रखते हो तो भी यहाँ से आप कस्टमाइज स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जैसे कितना इतना बड़ा स्क्रीनशॉट लेना है या फिर जो कुछ भी। और यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट में कमाल के फीचर्स मिलते हैं, जैसे यहाँ पर आप मार्क कर सकते हो, और भी काफी ज्यादा क्रॉप कर सकते हो। और इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी एडिटिंग भी कर सकते हो स्क्रीनशॉट में। गाइस जैसे मैंने लास्ट वाला फीचर्स बताया था वो डबल टैप होम स्क्रीन पे करोगे तो ऑन नहीं होगा, यहाँ पर लॉक स्क्रीन में डबल टैप करोगे तो काम आएगा। जैसे यहाँ पर मैं डबल टैप करता हूँ तो काम आएगा। आप चाहते हो कि यहाँ पर जैसे मैं होम स्क्रीन पे डबल टैप करूँ और लॉक हो जाए, तो इसके लिए सिंपली इस तरीके से पिंच करना है और यहाँ पर आपको होम सेटिंग में जाना है, मोर के अंदर जाकर फिर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है डबल टैप टू लॉक, इसको ऑन कर देना है। अब आप होम स्क्रीन पे भी डबल टैप करोगे तो आपका स्मार्टफोन लॉक हो जाएगा। इसके अलावा जैसे यहाँ पर बैक बटन देखने को मिलते हैं, आप चाहते हो कि यह बैक बटन इस साइड में आए, लेफ्ट साइड में, या फिर बटन को बिल्कुल हटा दिया जाए, तो सिंपली इस तरीके से पिंच करना है और यहाँ पर आपको मोर के अंदर आना है और नीचे सबसे नीचे देखने को मिलता है सिस्टम नेविगेशन, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में देखोगे अगर बैक बटन को इधर करना चाहते हो तो इस तरीके से इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, अब बैक बटन लेफ्ट में आ चुका है। या फिर बटन को हटाना चाहते हो तो गेस्चर के ऊपर क्लिक कर देना है। गेस्चर के ऊपर क्लिक करने के बाद में देखोगे यहाँ से बटन हट चुके हैं। अब आपको बैक आना तो इस तरीके से स्लाइड करना होगा, बैक आ जाओगे, इधर से स्लाइड करोगे तो बैक आ जाओगे। और होम स्क्रीन पे आना है तो यहाँ से नीचे की तरफ स्लाइड करना है तो होम स्क्रीन पे भी आ जाओगे। तो चलिए गाइस, जैसे कि आपको किसी का कॉल आता है और फ्लैश लाइट ब्लिंक करती है, तो ऐसा आप इस स्मार्टफोन में भी कर सकते हो, कोई दूसरी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। सिंपली डायलर में आना है, फिर 3 डॉट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में यहाँ पर आपको एडवांस सेटिंग मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों फ्लैश ऑन कॉल, इसको ऑन कर देना है। अब आपको किसी का भी कॉल आएगा तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी, मतलब ब्लिंक करेगी, जो कमाल का फीचर्स है। इसी के अंदर आपको बैक आने पर देखने को मिलता है इनकमिंग कॉल स्टाइल और अनलॉक स्क्रीन। जैसे कि दोस्तों आपका किसी का कॉल आ रहा है तो यहाँ पर आप मोबाइल को यूज कर रहे हो तो यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि छोटा सा पॉपअप देखने को मिलता है, और आप चाहते हो कि मुझे पूरी स्क्रीन के ऊपर कॉल आना चाहिए तो यहाँ पर फुल स्क्रीन कर सकते हो, या फिर आपको फुल स्क्रीन से यहाँ पर बैनर में करना है तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। इस तरीके से कस्टमाइज कर सकते हो। बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलता है आंसर एंड कॉल, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर auto answer when connected to external audio device, जैसे अगर आपने कोई ब्लूटूथ वगैरह कनेक्ट करके गाने वाने सुन रहे हो और बाइक पर चल रहे हो तो आप चाहते हो कि यहाँ पर आपको मोबाइल पॉकेट से निकालना ना पड़े, तो यहाँ पर ऑटो आंसर दे देगा 5 सेकंड के अंदर। यहाँ से आप सेकंड टाइम को भी कस्टमाइज कर सकते हो, जैसे कि 3 सेकंड में आंसर होना चाहिए मोबाइल का जो भी कॉल आ रहा है। और ये वाली tricks है। जैसे अभी इसके अंदर यहाँ पर मिलता है press power button to end calls, जैसे कि किसी का कॉल आ रहा है तो आपको यहाँ पर सिंपली पावर बटन को टैप करोगे तो मोबाइल कट हो जाएगा। और इसके अलावा vibrate when call is answer ending, जैसे कि यहाँ पर आपका कॉल एंड होता है तो कभी कभार क्या होता है कि अपन को पता नहीं चलता और अपन हेलो हेलो करते रहते हैं, तो यहाँ पर अब आपका जब भी कॉल एंड होगा तो यहाँ पर मोबाइल वाइब्रेट करेगा, तो इसको ऑन कर देना है।
तो चलिए आपको इस मोबाइल को और भी ज़्यादा स्मार्ट बनाने के लिए लेकर चलता हूँ सेटिंग में, फिर पर्सनलाइजेशन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में एग्री एंड कंटिन्यू कर देना है, फिर अलाउ कर देना है। तो गाइज जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अच्छे अच्छे वॉलपेपर मिल जाते हैं। इसके अंदर जाकर आप डेटा वगैरह यूज करके वॉलपेपर लगा सकते हो जो काफी तगड़े देखने को मिलते हैं। लेकिन मैं अब आपको बताने वाला हूँ जैसे क्विक सेटिंग में आना है आपको। क्विक सेटिंग में आने के बाद में इसका मतलब है जैसे कि दोस्तों यहाँ पर वाईफाई ये सभी आपको राउंड सर्कल में देखने को मिल रहे हैं, तो आप इनके सर्कल को चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं इस तरीके से 5 से 6 सर्कल मिल जाते हैं। जैसे मैं अभी इसमें इस डिजाइन में बना देता हूँ। अभी ये गोल थे तो यहाँ पर इस डिजाइन में हो चुके हैं। दोस्तों बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको मिलता है आइकन। जैसे कि यहाँ पर आपने कोई भी ऐप इंस्टॉल कर रखा है तो उसके आइकन को छोटा बड़ा करना है तो छोटा करना है तो लेफ्ट में स्लाइड कर दीजिएगा, और बड़ा करना चाहते हो तो इसमें आपको राइट में स्लाइड कर देना है। दोस्तों जैसे इंस्टाग्राम के नीचे इसका नाम देखने को मिल रहा है, आप इसका नाम हटाना चाहते हो तो इसको यहाँ से डिसेबल कर देना है। अब आपको किसी भी ऐप के आइकन के नीचे नाम नहीं देखने मिलेगा, आपको सिंपली उसको देखकर ही पहचानना होगा। फिर आपको सिंपली अप्लाई कर देना है। यहाँ पर तो थी ये इसके आइकॉन की सेटिंग, लेकिन नीचे आने के बाद में यहाँ पर आपको मिलता है कलर्स। जैसे कि दोस्तों यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो यहाँ पर मैं कुछ भी ऑन करता हूँ तो ये इस तरीके से ग्रीन कलर में देखने को मिलती है। तो लेकिन आप चाहते हो कि यहाँ से इसका कलर चेंज किया जाए तो सिंपली कलर्स के अंदर जाकर यहाँ पर अलग अलग कलर्स चुन सकते हो, जो भी आपको यहाँ पर अच्छा लगे उसको यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे कि मैंने ये वाला कलर चुना और इसको ऑन करता हूँ तो अभी ये ग्रीन हो जाएगा। तो यहाँ पर यूआई का कलर चेंज कर सकते हो गाइज। सिंपली आपको यहाँ पर बैक आना है और अगर पहले जैसा करना है तो डिफॉल्ट के ऊपर कर देना है। अब गाइज मैं बात करता हूँ फॉन्ट्स एंड डिस्प्ले साइज। जैसे कि यहाँ पर कुछ भी लिखा हुआ है उसकी साइज को बड़ा करना चाहते हो आप अपने आंखों के हिसाब से, तो सिंपली इस तरीके से करके अप्लाई कर देना है। अब आप बैक आकर देखोगे कि यहाँ पर इनकी साइज बड़ी हो चुकी है। जैसे कि गाइज यहाँ पर मेरी बैटरी में कितने परसेंटेज चार्ज बचा है वो बिल्कुल नहीं पता मेरे को, तो ये जानने के लिए आपको सिंपली जाना है सेटिंग में। आप इसका नोटिफिकेशन ऑन करना चाहते हो तो यहाँ पर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में स्टेटस बार के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलता है बैटरी परसेंटेज। इसके ऊपर जाने के बाद में जैसे कि देख सकते हो, अब आप यहाँ पर तीन तरीके से कस्टमाइज कर सकते हो। आउटसाइड बैटरी आइकॉन, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो बैटरी के आउटसाइड में बताएगा कितनी परसेंटेज बैटरी बची है। इनसाइड में आपको यहाँ पर बैटरी के अंदर परसेंटेज बताएगा। तो ये तो थी परसेंटेज के बारे में, लेकिन यहाँ पर अभी देख सकते हो बैटरी कुछ इस तरीके की डिजाइन में है, तो आप बैटरी के स्टाइल को भी चेंज कर सकते हो। बैटरी स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको तीन स्टाइल मिलेगी। वर्टिकल करोगे तो बैटरी इस तरीके से खड़ी हो जाएगी और यहाँ पर आपको लूप मिलता है, तो ये राउंड सर्कल में मिलेगी। जैसे कि जितनी बैटरी बची होगी उतना यहाँ पर आपको लूप मिलेगा। जैसे कि इस तरीके से राउंड सर्कल में बैटरी को कर सकते हो और बैटरी को परसेंटेज ऑन कर दोगे तो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज भी शो होगी। लेकिन गाइज अब मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे मुझे दो नोटिफिकेशन आए हुए हैं सेटिंग का और यहाँ पर आपको इस दूसरे ऐप्स का, तो आप चाहते हो कि इनके ऐप के आइकॉन ना दिखे, सिंपली नोटिफिकेशन दिखे कि यहाँ पर जैसे कि कितने नोटिफिकेशन आए हैं। तो मैं यहाँ पर शो नंबर कर देता हूँ, तो अब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि 2 नोटिफिकेशन आए हुए हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इस स्मार्टफोन में कोई भी सिम डाल रखे हो और आपको उसकी स्पीड का पता करना है कि कितनी Mbps speed आ रही है जो अपन डेटा यूज कर रहे हैं, तो इसको आपको ऑन कर देना रियल टाइम नेटवर्क स्पीड। इसको ऑन करने के बाद में जो भी आपके स्मार्टफोन में स्पीड आ रही है वो आपको यहाँ पर ऊपर शो हो जाएगी। गाइज सेटिंग में आने के बाद में अगर आप चाहते हो जैसे कि इस स्मार्टफोन में ऐप या फोटोज वगैरह हाइड करना है, तो सिंपली आपको प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद में यहाँ पर ऐप लॉक मिलेगा, हाइड ऐप्स मिलेगा, प्राइवेट ऐप, इसके अंदर आप फोटो वगैरह हाइड कर सकते हो। इसके लिए आपको सिंपली सबसे पहले एक अच्छा सा पासवर्ड लगा देना है मोबाइल के ऊपर। जैसे मैं कोई भी ऐप को हाइड करना चाहता हूँ तो इसको यहाँ पर सिंपली इस तरीके से ऑन कर देना है, लेकिन पहले पासवर्ड लगाना होगा, जो आपको अच्छा सा एक पासवर्ड लगा देना है स्ट्रॉन्ग सा। यहाँ से आप ऐप को हाइड कर सकते हो। और हिडन ऐप देखना कि आपने कौन कौन से ऐप हाइड किए, तो यहाँ पर हिडन ऐप के ऊपर जाकर यहाँ पर आपके सामने आ जाएंगे जो भी ऐप हाइड करोगे। सेम ऐसे ही आप ऐप के ऊपर व्हाट्सअप के इनके ऊपर लॉक लगा सकते हो, प्राइवेट सेफ यानी इसमें फोटोज वगैरह भी हाइड कर सकते हो। गाइस जैसे हमने पूरा दिन मोबाइल में क्या क्या यूज किया वो सब जानने के लिए सिंपली आपको सेटिंग में आना है और यहाँ पर digital wellbeing and parental controls के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख पाओगे शो your data, पूरे दिन में मोबाइल को हमने जैसे कि 14 मिनट को यूज किया है, 13 बार अनलॉक किया है, कॉन्टैक्ट में इतनी देर यूज किया है और यहाँ पर सेटिंग्स को इतनी देर यूज किया है। ये सब आप एक ही सेटिंग में देख पाओगे। और ये भी देख सकते हो कि किस किस का नोटिफिकेशन कितनी कितनी बजे आया था, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन में भी देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको इस स्मार्टफोन के कैमरा के फीचर्स बता देता हूँ। सिंपली आपको यहाँ पर वीडियो में आना है। वीडियो में आने के बाद में यहाँ पर आपको फिल्टर्स वगैरह मिल जाते हैं, अच्छे अच्छे फिल्टर में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। इसके अलावा गाइज यहाँ पर जैसे पोर्ट्रेट कैमरा मिलता है, तो पोर्ट्रेट कैमरे में आप DSLR वाली फोटो क्लिक करना चाहते हो तो बैकग्राउंड में इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से बोके मोड जैसे कि बैकग्राउंड को बैक में सेट कर सकते हो। अगर यहाँ पर आप ज़्यादा करोगे तो बैकग्राउंड में ब्लर ज़्यादा हो जाएगा। और इस तरीके से आपको यहाँ पर मोर कैमरे में आना है। यहाँ पर आपको pro mode, panorama mode, sticker ये सब भी मिल जाएंगे इसमें। इसके अलावा जैसे कि वीडियो में आप अगर क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हो, वीडियो की क्वालिटी को, तो यहाँ पर आपको सेटिंग में आना है और वीडियो रेजोल्यूशन पर क्लिक करना है। यहाँ से आप 1080p पर रिकॉर्ड कर सकते हो वीडियो को। तो दोस्तों ये थे Oppo A77 के कुछ hidden features. अगर इस स्मार्टफोन के बारे में कुछ और भी जानना है तो कमेंट करके बता सकते हो। और इसके अलावा दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियो में। Thank you so much guys.